मेरे ख्याल में हम सबों के पास कोई ना कोई मित्र ज़रूर होगा। कोई ना कोई क्या, बहुत ढेर सारे मित्र, दोस्त, फ्रेंड्स, यार होंगे, सहेलियाँ होंगी। और मित्र बनना, बनाना एक अच्छी कला है और अच्छा संबंध भी बढ़ता है इससे। और यदि हम मसीही दृष्टि से देखें तो हमें तो और भी मित्र बनाना चाहिए, है ना? और हर एक का अपना अपना कोई ना कोई मित्र होता है। मेरे भी ढेर सारे मित्र हैं और शायद आपके भी ढेर सारे मित्र होंगे। और कभी-कभी मित्र हमारे बड़े काम आते हैं और हमें भी दूसरों की सहायता करना चाहिए और मित्र भी हमारी सहायता करते हैं। एक जगह पे लिखा हुआ है बाइबल में कि मित्रों के द्वारा ही पता पड़ जाता है कि ये व्यक्ति कैसा है। अब यदि उदाहरण के रूप में आप अपने मित्रों की ओर ध्यान दीजिए, किस प्रकार के आपके दोस्त हैं, किस प्रकार के आपकी सहेलियाँ हैं, हम्म, कैसे फ्रेंड्स हैं। जैसे आपके फ्रेंड्स होंगे, जैसा फ्रेंड सर्कल होगा, वैसे ही आपकी छवि हो जाएगी। ये पक्की बात है। क्यों? क्योंकि आप उसी प्रकार के व्यक्ति से फ्रेंडशिप करेंगे जो आपसे मेल खाता हो, या आपके जो टेम्परामेंट है, आपके जो हाव भाव हैं, और ये सब चीज़ें जो हम देखते हैं अपने व्यक्तित्व में, यदि हम दूसरों में देखते हैं तो एक आकर्षण बन जाता है, तो वो हमारे मित्र बन जाते हैं। और इसीलिए बाइबल में लिखा हुआ है कि आप किस प्रकार के व्यक्ति हैं, उस ये कैसे पता पड़ेगा? अगर आपके फ्रेंड्स को, आपके मित्रों को देखें, जैसे आपके मित्र होंगे वैसे ही आप होंगे, जैसे मेरे मित्र होंगे वैसे मैं होऊँगा, है ना? तो आज मैं आपके सामने और एक मित्रता के बारे में बताना माँगता हूँ कि आपका मित्रता, आपकी मित्रता किसके साथ है। जहाँ तक हमारे जो संबंध होते हैं, हमारे जो समाज में एक दूसरे के प्रति इच्छा और बातचीत करना, सहायता करना, वो एक चीज़ है। लेकिन हम जब आत्मिकता की ओर नज़र दौड़ाते हैं तो हमारा मित्र कौन है, हम किसकी सुनते हैं, हम किसकी सुनते हैं। अब देखिए ना, बाईं तरफ एक व्यक्ति है जो सांसारिक दृष्टि से हर चीज़ को देखता है, संसार के मापदंड, संसार का वैल्यू सिस्टम उस दृष्टि से देखता है, और उसका पूरा जीवन बस उसी सांसारिक दृष्टिकोण से जीते जीते वो अपना जीवन सुख भोग विलास में बिता देता है। उसके लिए आ, परमेश्वर, बाइबल और ये सब चीज़ें कोई मायने नहीं रखती, नहीं रखती। जी हाँ, वो बोलता है यार कुछ पता नहीं है कल के बारे में, जो एंजॉय करो आज करो, कल को किसने देखा। तो वो सांसारिक, और कभी-कभी हमारे मसीह जीवन में भी ऐसा होता है। एक बार समझ लीजिए मसीह को उद्धारकर्ता ग्रहण किया, लेकिन बाद में वो धीरे-धीरे ठंडा हो जाता है। जैसे बाइबल में लिखा हुआ है कि कुछ लोग ठंडे हो जाएँगे अंत के दिनों में। कहीं आप ठंडे तो नहीं हो गए हैं? ये तो वही बाईं तरफ का पिक्चर। अब दाईं तरफ का जो डायग्राम है उसको देखिए, वो कौन व्यक्तित्व है? वो व्यक्ति पवित्र आत्मा के चलाए चलते हैं। वो अपने हाथों को उठा करके दीनता के साथ परमेश्वर के सामने अपने आप को रखते हैं। वो पूर्ण रीति से, पूर्ण रीति से परमेश्वर पर निर्भर रहते हैं। तो आइए हम इसी जो मित्रता है सांसारिक रूप से या आत्मिक पवित्र आत्मा में, ये आपको डिसाइड करना है, मुझे डिसाइड करना है, ठीक है। लेकिन इससे पहले कि मैं आगे जाऊँ, मेरा जो बेसिक चैप्टर, जो मूल अध्याय है, वो पाया जाता है याकूब की पत्री और उसका चौथा अध्याय। मैं क्या करूँगा कि पहले पूरे अध्याय को पढ़ लूँगा। चौथा अध्याय, याकूब की पत्री, उसका चौथा अध्याय, और वहाँ पर हम देखते हैं सांसारिक प्रकार का व्यक्ति, वो भी व्यक्ति जो प्रभु को पाया है, लेकिन वो अब सांसारिक दुनिया में घुल मिल सा गया है। अब जहाँ तक क्रिश्चियनिटी की बात है, उतना डिफरेंस नहीं है उसके जीवन में, मसीहत्व या सांसारिक कुछ भी चलता है। और फिर दूसरी तरफ वो व्यक्ति जो परमेश्वर की आत्मा के चलाए चलता है। तो मैं पढ़ूँगा आपके लिए। तो हम पढ़ेंगे याकूब चौथा अध्याय। तुम में लड़ाइयाँ और झगड़े कहाँ से आते हैं? क्या उन सुख विलासों से नहीं जो तुम्हारे अंगों में लड़ते भिड़ते हैं? तुम लालसा तो रखते हो और तुम्हें मिलता नहीं। तुम हत्या और डाह तो करते हो और कुछ प्राप्त नहीं कर सकते। तुम झगड़ते और लड़ते तो हो, तुम इसलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं हो। तुम मांगते और पाते नहीं इसलिए कि बुरी इच्छा से मांगते हो, ताकि अपने भोग विलास में उड़ा दो। हे व्यभिचारणियों, क्या तुम नहीं जानती कि संसार से मित्रता करनी परमेश्वर से बैर रखना है? इसलिए जो कोई संसार का मित्र होना चाहता है वो अपने आप को परमेश्वर का बैरी बनाता है। क्या तुम ये समझते हो कि पवित्र शास्त्र व्यर्थ में कहता है, जिस आत्मा को उसने हमारे भीतर बसाया है, क्या वह ऐसी लालसा करता है जिसका प्रतिफल डाह हो?
वह तो और भी अनुग्रह देता है। इसलिए यह लिखा हुआ है, परमेश्वर अभिमानियों से विरोध करता है, पर नम्रों पर अनुग्रह करता है। इसलिए परमेश्वर के अधीन हो जाओ और शैतान का सामना करो तो वह तुम्हारे पास से भाग निकलेगा। परमेश्वर के निकट आओ तो वह भी तुम्हारे निकट आएगा। हे पापियों, अपने हाथ शुद्ध करो और हे दुचित लोगों, अपने हृदय को पवित्र करो। दुखी हो, शोक करो, रो। तुम्हारी हँसी शोक में और तुम्हारा आनंद उदासी में बदल जाए। प्रभु के सामने नम्र बनो तो वह तुम्हें शिरोमणि बनाएगा। हे भाइयों, एक दूसरे की निंदा ना करो। जो अपने भाई की निंदा करता है या भाई पर दोष लगाता है, वह व्यवस्था का निंदा करता है और व्यवस्था पर दोष लगाता है। तो तू व्यवस्था पर चलने वाला नहीं, पर उस पर न्यायाधीश ठहरा। व्यवस्था देने वाला और न्यायाधीश तो एक ही है, जिसे बचाने और नाश करने की सामर्थ्य है। पर तू कौन है जो अपने पड़ोसी पर दोष लगाता है? तुम जो ये कहते हो आज या कल हम किसी और नगर में जाकर वहाँ एक वर्ष बिताएँगे और व्यापार करके लाभ उठाएँगे, और यह नहीं जानते कि कल क्या होगा, सुन तो लो, तुम्हारा जीवन है ही क्या? तुम तो मानो धुंध के समान हो जो थोड़ी देर दिखाई देती है फिर लोप हो जाती है। इसके विपरीत तुम्हें यह कहना चाहिए, यदि प्रभु चाहे तो हम जीवित रहेंगे और यह या वह काम भी करेंगे। पर अब तुम अपनी डींग मारने पर घमंड करते हो। ऐसा सब घमंड बुरा होता है। इसलिए जो कोई भलाई करना चाहता है और नहीं करता, उसके लिए ये पाप है। इसके सत्रह पद मैंने आपके सामने पढ़ा। मैंने इसलिए आपके सामने ये पद पढ़े ताकि आप इस अध्याय को पूरी रीति से समझ सके, क्योंकि इसी के आधार पर मैं बताना माँगता हूँ, बाईं तरफ जो सांसारिक सुख वाला व्यक्ति है उसके क्या-क्या लक्षण हैं, और दाईं तरफ जो परमेश्वर को भाता है, पवित्र आत्मा के नियंत्रण में है, उनमें क्या-क्या लक्षण पाए जाते हैं। तो आइए पहले हम देखते हैं सांसारिक मनुष्य। और सांसारिक मनुष्य में न सिर्फ अविश्वासी नहीं, विश्वासी भी हो सकता है। तो अगर आपकी दशा ऐसी हो तो भाई होशियार हो जाइए। आपका, आपकी मित्रता किससे है?
बाईं तरफ़ वाले मनुष्य सोच विचार या दाईं तरफ़, परमेश्वर की तरफ़। पर पहले हम देखते हैं बाईं तरफ़ वाले का क्या सांसारिक वैल्यू है, सांसारिक लालसाएँ हैं। हमने जो मैंने जैसे अभी पढ़ा आपके सामने जो कि याकूब की चौथे अध्याय में तो उसमें कुछ शब्द पाए जाते हैं जो मैंने यहाँ पर लिखा है नोट के रूप में। तुम्हें लड़ाइया झगड़े कहाँ से आते हैं? हम विश्वासियों को इस प्रकार नहीं झगड़ना है। अरे भाई, अगर किसी ने हमारे विरुद्ध कोई बात किया है, छोड़ दो छोड़ दो। हमें इन बातों में नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि हम परमेश्वर के बुलाए हुए लोग हैं यार। हाँ सो हमें लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। सुख विलास की भावना, अभिलाषाएँ, लालसाएँ हमारे जीवन में कभी कभी आ जाती है क्या? लालसा, अभिलाषा, अरे काश मुझे ये मिलता। ये कुछ लक्षण हैं जो सांसारिक सुख वाले मनुष्य के मन में, व्यक्तित्व में आता है। शायद वो हत्या ना करे, लेकिन अपने भाई को बुरा भला कह करके एक प्रकार से हत्या करता। प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा? अगर तू अपने भाई को बुरी बातें कहता, वो हत्या के बराबर है। रगड़ा, झगड़ा और बुरी इच्छाओं में भर फंस जाना, भोग विलास, आजकल इंटरटेनमेंट के नाम में बहुत सारी चीजें हैं। आपका मोबाइल है, व्हाट्सएप है, फेसबुक है, ट्विटर है, पता नहीं क्या क्या है, हम्म, इंस्टाग्राम है। अब लोग उसी में इतना फंस गए हैं उस भोग विलास। मैं नहीं बोल रहा हूं कि ये गलत है, लेकिन कुछ लोग एडिक्टेड हो गए हैं, उसके बिना रह नहीं सकते हैं। एक प्रकार का सुख, एक प्रकार का सेटिस्फैक्शन, एक प्रकार की तृप्ति मिलती है मोबाइल में। हर समय मोबाइल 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 मोबाइल। आपने देखा होगा लोग बस उसी के पीछे जाते रहते। अरे भैया, अंकल, आंटी, मम्मी, डैडी, भाई बहन बैठे हुए घर में, हम अपने मोबाइल में खेल रहे हैं। क्यों? अपना सुख चाहते हैं। क्या हमारी लालसा, हमारी इच्छाएँ बाईं तरफ के मनुष्य के समान है? ये प्रश्न है। निंदा करना, घमंड करना, अरे मैं ये हूं, मैं वो हूं, मेरे बिना तो कुछ हो ही नहीं सकता। निंदा करना, घमंड करना, अभिमानी होना, इस प्रकार के लोग क्या हैं? इस प्रकार के लोग संसार के मित्र हैं और परमेश्वर के बैरी हैं। मैं चौथा पद आपके लिए पढ़ूँगा, एक सारांश के रूप में यहां पर दिया गया है, मैं पढ़ता हूं। हे व्यभिचारणियों, क्या तुम नहीं जानती कि संसार से मित्रता करनी परमेश्वर से बैर करना है? इसलिए जो कोई संसार का मित्र होना चाहता है वो अपने आप को परमेश्वर का बैरी समझ ले भाई, बैरी बनाता है। तो प्रश्न ये उठता है, आपका मित्र, आपकी मित्रता किससे है? आजकल टीवी में जहाँ आपने देखा होगा, हम्म, मेरे पास भी टीवी है, इतने हास्य वाले कार्यक्रम आते हैं और थर्ड क्लास, मतलब अच्छी खासी हँसी नहीं, मतलब ऐसी कोई जोक उल्टा सीधा, और उसी में लोग हंस देते हैं। और आपको पता है वो जो हँसी है ना, वो सब रिकॉर्डेड होती है, बीच में भर देते ताकि हम भी हंसे और दूसरे साथ टीवी वाले में भी हंसे। खोखली हँसी। बाइबल में क्या लिखा है? अरे साहब, चारों तरफ हाहाकार मचा हुआ है और हम बस हंसने में, जोक्स में लगे रहेंगे क्या? नहीं, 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 ये संसारिक बातें हैं यहाँ पर, है ना। आपको और मुझको परमेश्वर ने पवित्रता के लिए बुलाया है, जी हाँ। और इसलिए ये बहुत जरूरी है कि हम संसार से मित्रता छोड़ करके परमेश्वर की आत्मा से, पवित्र आत्मा से हम मित्रता करें। और इसके लिए क्या है? नम्र होना है। नीचे लिखा होगा, आप, आप देख रहे होंगे, नम्रता, दीनता, परमेश्वर को यही भाता है। अब दाहिनी तरफ आ जाइए आप, हैं? ये व्यक्ति जो पवित्र आत्मा की तरह खींचता है, पवित्र आत्मा के समान चलता है, उसके विचार, उसके हाव भाव, उसके बोलचाल, उसका व्यक्तित्व पवित्र आत्मा से ओतप्रोत, पवित्र आत्मा से भीगा हुआ व्यक्ति है। दीन, पवित्रता, ये सब बातें पाई जाती है। और विशेष करके छठवां पद मैं आपके लिए पढ़ना मांगूँगा कि किस प्रकार से हमें नम्र बनना है। मुझे नम्र बनना है, आपको नम्र बनना है। हमारी मित्रता पवित्र आत्मा से हो, न कि संसारिक मापदंडों में। छठवां पद क्या लिखा? और वह तो और भी अनुग्रह देता है, इस कारण यह लिखा हुआ है, परमेश्वर अभिमानियों से क्या करता है? विरोध करता है, पर पर बट नम्रों पर अनुग्रह करता है। अनुग्रह का मतलब उसका एक विशेष आशीष। कमजोरी के समय वो हमारी इस अनुग्रह के द्वारा हमारी रक्षा करता है, हमें सामर्थ्य देता है। हाँ, और इसलिए हम परमेश्वर के अधीन हो जाएँ, शैतान के नहीं। दसवां पद में क्या लिखा हुआ है?
लिखा हुआ है दसवें पद में आ, कि हम आ, प्रभु के सामने क्या बन जाए? नम्र बन जाए। तो वह तुम्हें क्या बनाएगा? शिरोमणि। आहा, कितनी अच्छी बात यहाँ पर लिखा हुआ। तो हम अपने आप को क्या करें? शैतान के अधीन नहीं, परमेश्वर के अधीन। इसलिए सातवां पद मैं आपके लिए पढ़ता हूँ। इसलिए परमेश्वर के अधीन हो जाओ। किसके अधीन हो जाओ? परमेश्वर के। उससे मित्रता कर लो। जब आप परमेश्वर से, पवित्र आत्मा से मित्रता करेंगे तो साहब जो संसारिक वैल्यू है, शैतान की जो बातें हैं, उसके बैरी हो जाएँगे, है ना? उसके बैरी हो जाएँगे। इसलिए परमेश्वर के अधीन हो जाओ और शैतान का सामना करो तो वह तुम्हारे सामने से क्या हो जाएगा? भाग जाएगा। जी हाँ। परमेश्वर के निकट आओ तो वह भी तुम्हारे निकट आएगा। हे पापियों, अपने हाथ शुद्ध करो और हे दुचित लोगों, अपने हृदय को पवित्र करो। यहाँ पर हम देखते हैं पवित्रता के बारे में। ये परमेश्वर से मित्रता की बात है, ये पवित्र आत्मा से मित्रता की बातें हैं, ये प्रभु यीशु मसीह से मित्रता की बातें हैं। तो हमें किसके मित्र बनना है? पवित्र आत्मा के। आपको किसके मित्र बनना है? पवित्र आत्मा के। और वो होगा नम्रता के साथ, पवित्रता के साथ। हमारे हृदय को पवित्र आत्मा से शुद्ध करें। हमारे मन, मानसिकता, हमारे सोच विचार परमेश्वर के समान बने, जो वो हमसे चाहता है, जो वो हमसे चाहता है। तो ये बहुत जरूरी है मेरे मित्रों कि हम बाएँ वाले जो संसारिक दुनियादारी के जो लोग हैं, उस प्रकार के व्यवहार और उससे मित्रता नहीं करना है। वो सुख विलास वाले, वो थोड़े समय के लिए आनंद आता है, मजा आता है, लेकिन खत्म हो जाता है। लेकिन जो प्रभु यीशु मसीह और पवित्र आत्मा में है मित्रता उसके साथ, वो अनंत काल का आनंद, मुश्किलात तो आएँगी लेकिन अनंत काल की शांति, पवित्र आत्मा का अभिषेक, हम्म, ये सब बातें वहाँ पर हम देखते हैं। और इसलिए हमें बहुत ध्यान में रखना है कि हमारा जो जीवन है किसके समान है? भाप के समान है, है ना, लिखा हुआ है। हमारा जीवन कैसा है? भाप के समान है। भाप आप जानते हैं अच्छी तरह से कि भाप थोड़ी देर में गायब हो जाता है, है? ठीक उसी प्रकार से हमारा जीवन भी आ, थोड़े समय के बाद गायब हो जाएगा। तो भैया वो सांसारिक वैल्यू का तो सब खत्म हो जाएगा। इसीलिए भाई अनंत जीवन के लिए हम अपने जीवन को परमेश्वर के हाथ में सौंपें। और लिखा हुआ है, बाइबल में क्या लिखा है? कुछ लोग सोचते हैं आज मैं ये करूँगा, आज मैं ये करूँगी, आज वहाँ ये ये प्लान। अरे साहब करो, प्लान बनाओ, लेकिन परमेश्वर की अगर ऐसी इच्छा है तो। तेरहवां पद क्या लिखा है? तुम जो ये कहते हो आज या कल हम किसी और नगर में जाकर वहाँ एक वर्ष बिताएँगे और व्यापार करके लाभ उठाएँगे, ये नहीं जानते कि कल क्या होगा। सुन तो लो, तुम्हारा जीवन है ही क्या? तुम तुम्हारे धुंध के समान हो जो थोड़ी देर दिखाई देती है और फिर क्या हो जाती है? लोप हो जाती है, है ना? तो हमें घमंड नहीं करना है। हमारा जीवन प्रभु परमेश्वर के हाथ में है और इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हर चीज़ को, हमारे प्लान को, हमारी इच्छाओं को, हमारे व्यक्तित्व को हम अपने जीवते परमेश्वर के हाथ में सौंप दें। वो हमारा मित्र है, वो हमारी देखभाल करेगा। वो तो उसने कहा कि भाई मैं तेरी देखभाल करूँगा, मैं तुझे कभी नहीं छोड़ूँगा। दुनिया वाले छोड़ देंगे, जब पैसा खत्म हो जाता है ना तो दुनिया वाले छोड़ देंगे। वो जो उड़ाऊ पुत्र की जो कहानी थी आप जानते हैं, जब तक उसके पास पैसा था सब उसके चारों तरफ घूमते थे, जहाँ वो पैसा खत्म हुआ फ्रेंड्स वगैरह गायब, अकेला वो पड़ गया था वो। मेरे मित्रों, मेरे भाई बहनों, आइए हम परमेश्वर से मित्रता करें, पवित्र आत्मा से मित्रता करें, वचन पर ध्यान दें, क्योंकि समय बहुत खराब होता जा रहा है। आप जानते हैं अच्छी तरह से कि आजकल जो समय जो है बहुत भयावह समय है, और हमें इसलिए परमेश्वर के अंडर में, परमेश्वर के नीचे, उसके पंखों के तले हमें आना है पूरी पूर्ण सुरक्षा के लिए, है ना। तो आइए हम पूर्ण रीति से परमेश्वर को, अपने आप को परमेश्वर के हाथ में सौंपे और घमंड ना करे, डींग ना मारे। जैसे सोलह में, सोलह पद में क्या लिखा है? पर अब तुम अपनी डींग मारने पर घमंड करते हो, ऐसा घमंड बहुत बुरा होता है। इसलिए आखिरी पद में बहुत वार्निंग, बहुत जबरदस्त वार्निंग दिया। क्या दिया? इसलिए जो कोई भलाई करना जानता है और नहीं करता उसके लिए पाप है। तो साहब अब आपके बीच में प्रश्न है, मैं किसका मित्र हूं? ये प्रश्न पूछिए आप, मैं किसका मित्र हूं? सांसारिक चीजों का, सुख भोग विलास का जो थोड़े समय का, या पवित्र आत्मा का जो मेरे जीवन में बसता है, जो मेरी अगुवाई करता है और अनंत फल आपको और मुझको देगा। आइए हम परमेश्वर के साथ चले, उसकी मित्रता में आगे बढ़ें, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा? तुम मेरे मित्र हो।